और आ मंत्री देशों की फेहरिस्त में बांगलादेश की प्रधान मंत्री शेख हसीना जिनका आगमन हो गया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी बांगलादेश की प्रधान मंत्री शेख हसीना का अपचारिक स्वागत करते हुए अर्जिंटीना के राष्टपती अलबर्टो फनांडेस का स्वागत करते हुए और इस वक्त ऑस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री आंथनी नॉमन अलबनीजी एक बड़ी पहल ऑस्ट्रेलिया ने जिसका भरपूर समर्थन किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ऑस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री एंथनी नॉबन अलवनीजी का स्वागत करते हुए जिनमें कैनेडा के प्रधान मंत्री जस्टिन पियर जेम्स टूडो का आगमन तो कैनेडा के प्रधान मंत्री जस्टिन पियर जेम्स टूडो का स्वागत करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी G7 में जर्मनी के बहुत महत्पूर्ण भूमिका G20 के मंच पर जर्मनी की बहुत ही खास भूमिका वैस्ट्रिक मुद्नों पर सहमती बनाने के लिहाद से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जर्मनी के चांसलर उलाफ शॉल्स का स्वागत करते हुए और इस वक्त इटली की प्रधान मंत्री जर्जिया मेलनी जो इटली की पहली महिला प्रधान मंत्री है और इटली ने भी भरपूर समर्थन दिया है भारत की G20 प्रेसिदेंसी का है केमिस्ट्री आपकी स्क्रीन्स पर सांस्कृतिक लिहाद से दोनों देश और जादा करीब आते हुए दक्षन कोरिया के राष्टपती यून सुक्यो जिनका स्वागत कर रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी इस वक्षन अफ्रीका के राष्टपती एम सुरिल रामाफोसा दोनों देशों के संबंध कारोबारी तौर पर संस्कृतिक तौर पर और मानुविय तौर पर बहुती प्रगाड बहुती प्राचीन इस वक्त आप देख सकते हैं युनाइटिट किंग्डम के प्रधान मंत्री रिशी सुनक का आगमन भारत मंडपम में भारत यमूल के पहले व्यक्ती जो युनाइटिट किंग्डम के प्रधान मंत्री पत तक पहुँची हैं रिशी सुनक हमने देखा कि कल जैसे ही वे हवाई जहाज से उतरे उन्होंने सबसे पहले प्रणाम किया और इस वक्त प्रधान मंती नरेंद्र मोदी गर्म जोशी के साथ गले मिलते हुए रिशी सुनक के साथ और हैंडशेक करते हुए अपचारिक स्वागत इस वक्त ब्रजील के राष्टपती लोईज इनासिया लूलाद सिल्वा हाला कि यह सतंबर यदि कल डेक्लरेशन किया जाएगा ट्रांसफर किया जाएगा प्रेसिडेंसी उसके बाद भारत के और से काम जारी रहेगा 30 नौवंबर तक साथियारब के क्राउन प्रेंस मोहमद बिन सल्मान भारत मंडपम पहुँच चुके हैं और इस वक्त कुछी देर पहले हमने देखा कि उनका भारत में आगमन हुआ था भारत के जी ट्वेंटी के प्रेसिडेंसी के दौरान तमाम वर्किंग ग्रूप्स के दौरान जो एनर अमेरिका के राष्ट्रपती जो बाइडन का आगमन हो चुका है युएनसी की 27 अदस्यता का भी अमेरिका ने खुले तोर पर समर्थन किया बदलते हुए परिद्रिश्य में दुनिया की सोच को बदलना ही होगा और दुनिया की सबसे पुरानी डिमॉक्रसी दुनिया की सबसे बड़ी डिमॉक्रसी एक साथ प्रधामंति नरेंद्र मोधी अमेरिका गए थे तब भी हमने देखा कि किस तरीके से उनका स्वागत करते हुए राष्ट्रपती और फर्स्ट लेडी ने प्रधान मंत्री के दोनों तरफ से हाथ पकड़ के वे उन्हें अपने आवास के अंदर लेकर गए थे और वो ये राष्ट्रपती जो बाइडन को एक्स्पेंग करते हुए कि इसके माइने क्या है